नमस्कार दोस्तों, SK house plans में आप सभी का स्वागत है। आज हमने आप सभी के लिए 20 फीट बाई 45 फीट का house plan design किया है। आप सभी को ये हमारा बनाया हुआ house plan पसंद आएगा। आप सभी वीडियो लाइक करें, अपने दोस्तों फैमिली के साथ शेयर करें और जो मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं चैनल सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन का बटन दबाएँ, जिससे मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और दोस्तों, अगर आप भी अपने मकान का नक्शा बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे स्क्रीन पर दिए नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। आपकी रिक्वायरमेंट के अनुसार टू डी प्लान की पीडीएफ आपको मिलेगी, जिसका चार्ज आप व्हाट्सअप पर मालूम कर सकते हैं। आइए प्लान देखते हैं। हमने ग्राउंड फ्लोर प्लान तैयार किया है और ये रोड साइड है। इस प्लॉट में वन साइड रोड और थ्री साइड अदर प्रॉपर्टीज है। उसी की ध्यान में रखते हुए हमने ये डिजाइन किया है। दोस्तों, इस साइड प्लॉट का साइज ट्वेंटी फीट है। यहाँ पर हमने मेन गेट डिजाइन किया है। Main gate nine feet wide है और यहाँ से अंदर एंटर होते हैं तो ये हमारा पार्किंग एरिया रहेगा nine feet one inch by ten feet six inch. इसमें नाइन फीट वन इंच यहाँ से यहाँ तक ये साइड और टेन फीट सिक्स इंच ये साइड है। यहाँ पर हमने ड्राइंग रूम डिजाइन किया है। ड्राइंग रूम का साइज है nine feet by thirteen feet. इसमें नाइन फीट यहाँ से लेके यहाँ तक ये साइड और थर्टीन फीट यहाँ से लेके यहाँ तक ये साइड है। रूम के वेंटिलेशन के लिए हमने ये रोड साइड पर विंडो डिजाइन किया और एक ये डोर भी दिया है। इधर से ड्राइंग रूम में डायरेक्ट बाहर से भी आया जा सकता है। ये पैसेज रहेगा three feet three inch wide. यहाँ से अंदर आते हैं तो ये हमने लेफ्ट हैंड पर किचन डिजाइन किया है। ये है five feet six inch by seven feet. इसमें फाइव फीट सिक्स इंच यहाँ से यहाँ तक ये साइड और सेवन फीट ये साइड है। किचन के वेंटिलेशन के लिए हमने दोनों साइड में विंडो डिजाइन की है, जिससे इस किचन का धुआं वगैरह बाहर निकल सकता है और निकल सके और बाहर रोशनी भी आ सके किचन में। और यहाँ पर ये हमारा डाइनिंग एरिया रहेगा। ये लिविंग एंड डाइनिंग एरिया है fifteen feet six inch by eleven feet का। इसमें फिफ्टीन फीट सिक्स इंच यहाँ से यहाँ तक ये साइड और इलेवन फीट यहाँ से यहाँ तक ये साइड। यहाँ पर डाइनिंग टेबल डिजाइन की है और यहीं से फर्स्ट फ्लोर पर जाने के लिए हमने स्टेयर केस डिजाइन किया है। इसमें थ्री फीट वाइड स्टेयर्स हैं ऊपर की मंजिल पर जाने के लिए। यहाँ पर कॉमन टॉयलेट डिजाइन किया, ये है six feet six inch by four feet का। इसमें सिक्स फीट सिक्स इंच ये साइड और फोर फीट ये साइड। इसके वेंटिलेशन के लिए इधर ओटीएस की तरफ वेंटिलेटर डिजाइन किया है। पीछे की साइड में ये बेडरूम है। ये हमारा मास्टर बेडरूम रहेगा nine feet one inch by ten feet का। इसमें नाइन फीट वन इंच ये साइड और टेन फीट ये साइड है। इससे अटैच टॉयलेट है ये five feet six inch by four feet का। इसमें फाइव फीट सिक्स इंच यहाँ से यहाँ तक ये साइड और फोर फीट ये साइड है। इसका वेंटिलेटर इधर ओपन एरिया की तरफ रहेगा और ये सेकंड बेडरूम ये रहेगा nine feet by ten feet का। इसमें नाइन फीट यहाँ से यहाँ तक ये साइड और टेन फीट ये साइड है। और इस रूम के वेंटिलेशन के लिए इस साइड में हमने ये विंडो डिजाइन की है ओपन एरिया की तरफ। इसे हम ये बाश एरिया भी रहेगा twelve feet seven inch by four feet का। इसमें ट्वेल्व फीट सेवन इंच यहाँ से यहाँ तक ये साइड और फोर फीट ये साइड। तो दोस्तों, आप सभी को ये हमारा बनाया हुआ house plan पसंद आएगा। आप सभी वीडियो लाइक करें, अपने दोस्तों फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी और आप किस साइज़ की वीडियो चाहते हैं। आप सभी को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।